ये दूसरी Disease है आपकी इरगोट ऑफ bajra, ठीक है, अरगट, अरगट हिंदी में भी अरगट ही कहते हैं। ये अरगट जो है आपका एस्कोमाइसिटीज का है। ये Disease इन मतलब बहुत सारे कंट्रीज में होती है, इंडिया भी इसमें एक है। इसमें जो स्पेशल चीज है वो है एल्कलॉइड। यहाँ आप ये देख सकते हैं, ये जो एल्कलॉइड है, एक एल्कलॉइड होता है अर्गोटॉक्सिन, अर्गो, अर्गोटॉक्सिन। ये जो है एक खतरनाक केमिकल है। इसके जो स्क्लेरोशिया बनते हैं उसमें ये केमिकल अर्गोटॉक्सिन पाया जाता है, जो आदमी और जानवरों के लिए बहुत टॉक्सिक होता है, नुकसानदायक होता है, जिसकी वजह से लोगों की मौत तक हो सकती है। ठीक है, इसका लॉस इस Disease से होने वाला 70% तक होता है। सिम्टम आप देखेंगे यहाँ पर है, ये फ्लावर बनने का जब इसमें टाइम आता है तब ये Disease अपीयर होती है। इसमें क्या कर होता है कि ये देख रहे हैं आप यहाँ पर, ये जो है पिंक कलर का, गुलाबी रंग का, शहद की तरह का सिक्रीशन रिसाव शुरू हो जाता है। जो फूल के स्पाइकलेट होते हैं उससे ये पिंक कलर का ये रिसाव शहद जैसा थिक थिक होता है, चिपचिपा होता है, ये रिसाव शुरू हो जाता है। ये जब स्पाइकलेट, जब फूल से ये रिसाव शुरू होता है तो ये वाली स्टेज आपकी कहलाती है हनी ड्यू स्टेज, मतलब शहद वाली स्टेज जो है इसकी होती है honey dew stage. Honey dew को हिंदी में कहते हैं मधु बिंदु अवस्था। जिन फूलों पर इस Disease का प्रकोप होना शुरू हुआ है उन फूलों से, उनके स्पाइकलेट वाले पोर्शन से शहद जो है रिसने लगता है। ठीक है, यही जो है बाद में हार्ड स्ट्रक्चर हो जाता है, ब्राउन कलर का हो जाता है और ये बन जाते हैं आपके हार्ड ब्राउन स्ट्रक्चर, इन्हीं को कहते हैं स्क्लेरोशिया। ये जो स्क्लेरोशिया है इसमें ग्रेन की जगह पर बन जाता है स्क्लेरोशिया को ही इरेगुलर जो स्क्लेरोशिया बनते हैं इन्हीं को कहा जाता है एरगट, अरगट। ठीक है, इसको ये बिंदु जो शहद जैसा पदार्थ पहले निकला, सिक्रीट हुआ, वही हार्ड हो गया और हार्ड होने के बाद वो क्या हो गया आपके अरगट बना दिया, स्क्लेरोशिया बना दिया ब्राउन कलर का। ठीक है, ये स्क्लेरोशिया शहद वाली अवस्था के 10 से 15 दिन के बाद बन जाते हैं। ये आप यहाँ पे बिल्कुल हनी ड्यू इसमें देख रहे हैं, ये एकदम क्लियर यहाँ पे देख रहे हैं, बहुत अच्छे से बिंदु इसका दिखाई दे रहा है शहद, यही स्क्लेरोशिया बना देते हैं। ये आप देख सकते हैं इसमें जो बाजरे के बीज है, बाजरे के बीज के साथ ही अर्गट भी इसमें मिक्स है। स्क्लेरोशिया थिक वॉल्ड, काला रंग का स्ट्रक्चर होता है, ठीक है। ये जी, ये कुछ हेल्दी सीड्स हैं, साथ में ये इसके साथ मिक्स है, कुछ में इसमें Disease में ही इन्फेक्शन, ये बीज में ही इन्फेक्शन आपको दिखाई दे रहा है। तो ये आपका डायग्राम है। इसका फंगस है Claviceps fusiformis, ठीक है। ये एस्कोमाइसिटीज fungi है। ये disease soil and seed borne है, मतलब जो आपके अर्गट बने वो गिर के कुछ तो बीज के साथ रह गए, मिक्स हो गए, कुछ गिर गए जमीन में, ठीक है। ये जमीन में गिर गए और जब नेक्स्ट सीजन आएगा तो ये जर्मिनेट करके बाजरे की क्रॉप को खराब कर देंगे। ये pathogen सरवाइव करते हैं स्क्लेरोशिया। स्क्लेरोशिया इस क्लेविसिप्स का, बाजरे के केस में इस स्क्लेरोशिया का एक पर्टिकुलर नाम दे दिया है, वो है अर्गट। जनरली ये पियर शेप या थिक इरेगुलर लिखा है, पियर शेप भी होता है, ठीक है। ये मैं अभी बताई चुकी, जर्मिनेट कर जाते हैं। फिर सेकेंडरी स्प्रेड, ये तो पहला प्राइमरी सोर्स है, ठीक है। दूसरे सोर्स में क्या होता है, जब ये ये जर्मिनेट कर जाते हैं, जर्मिनेट करने के बाद सेकेंडरी स्प्रेड कोनिडिया एसेक्सुअल, ये क्या है आपका, ये जो है अलैंगिक स्पोर, ये भी माइसीलियम स्क्लेरोशिया मैं शायद अभी पिछली उसमें बताया था या किसी दूसरी क्लास को बताया होगा। तो स्क्लेरोशिया क्या होता है, माइसीलियम जो है इकट्ठा होकर एक स्ट्रक्चर बना लेता है, उसको कहते हैं स्क्लेरोशिया। तो ये थिक वॉल्ड स्ट्रक्चर बना लेता है। अब ये कोनिडिया के द्वारा एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन, जो डेलिकेट स्ट्रक्चर होता है कोनिडिया, वो इसके द्वारा दूसरे सेकेंडरी स्प्रेड जो है इसके द्वारा होता है, फैलता इसके द्वारा है। अब ये कोनिडियम इंसेक्ट अपने साथ चिपका के ले जाए या आप आपस में पत्ते रगड़ के वो हो जाए, किसी हमसे चिपक के चला जाए बारिश की बूंदों के द्वारा। इसकी Disease के फैलने के लिए लो टेम्परेचर होना चाहिए और मॉइस्ट कंडीशंस फेवरेबल होनी चाहिए Disease के लिए, मतलब ज्यादा मॉइस्चर होना चाहिए। फंगस जो है फ्लावरिंग स्टेज पे मैंने बताया था, तो वही है जब ओवरी हो, फ्लावर वाले टाइप पार्ट में ही ओवरी होती है जहां पर ये इसको अटैक करती है। मेनली ये कहाँ अटैक करता है, ओवरी पर। इसमें सेप्टेट माइसीलियम होता है और कोनिडियोफोर होते हैं जो अरेंज होते हैं क्लोजली। इसके कोनिडिया एक सेल का होता है, सिंगल सेल होता है, ठीक है। हनी ड्यू जो स्टेज है वो बताई दी अभी, प्राइमरी उसका काम करता है और जो ईयर में भर जाता है और उसके बाद कोनिडिया बनता है, जिसपे, जिसमें हनीड्यू, वो हनीड्यू जो स्टेज होती है उसमें क्या होता है, एक्चुअली कोनिडिया ही भरे होते हैं। फिर ये इसके स्क्लेरोशिया डार्क ग्रे होते हैं बट व्हाइट इनसाइड, बाहर से डार्क ग्रे स्मॉल होते हैं और ये जो है इनसाइड व्हाइट, अंदर से व्हाइट होते हैं। ये मैं बता ही चुकी कि इससे एक केमिकल माइकोटॉक्सिन सिक्रीट होता है, अर्गोटॉक्सिन। ये बता दिया स्क्लेरोशिया 6 से 8 महीने तक सरवाइव कर सकते हैं, सॉइल में होता है, ये मैं आपको बता चुकी। ये बाजरे, ये अदर पेनिसिटम वंश के दूसरे पर भी ये और Disease कॉज कर सकता है। फेवरेबल कंडीशंस बता दिया, लेकिन ये है इसमें 20 से 30 डिग्री है, यहाँ पे 300 लिख दिया है, गलत है, 30 डिग्री टेम्परेचर तक होना चाहिए। आकाश जो है, जब बदली, जो अभी बीच में मौसम नहीं आया था, डिजलिंग रेन होनी चाहिए, बदली बा, बादल छाए हों तभी ये Disease कॉज कर पाता है, क्योंकि जैसे ही सनलाइट निकलेगी वो क्या होगा, जो माइसीलियम है वो सूख जाएगा, वहीं की वहीं खत्म हो जाएगा। ये क्या है, फिर इसके बाद इसके Management का सबसे अच्छा उपाय है कि आप अर्ली या लेट वेराइटीज जो है लगाएं, जिससे कि जो pathogen के आने का टाइम है, यानी कि सितंबर में फूल ना बने, जब हाई रेनफॉल होता है और हाई रिलेटिव ह्यूमिडिटी होती है तो उस टाइम पे फ्लावर ना बने, तो या तो उससे पहले बन जाए या उसके बाद बने, ठीक है। जब आप सीड को लगाने जा रहे हैं तो साल्ट सॉल्यूशन में, नमक के घोल में, 10% नमक के घोल में इसको डुबो दें, जिससे कि फ्लोटिंग जो स्क्लेरोशिया है वो तैर के ऊपर आ जाएंगे और आप उसको अलग कर सकते हैं। इसके बाद eradication of collateral host, collateral host में जो इसका संपार्श्विक परपोषी है उसको हटा दें। ये जब Disease bajra नहीं होता है तो बाजरे के वंश के दूसरी स्पीशीज पर ये जाकर सरवाइव कर लेता है। रेजिस्टेंट वैरायटीज को गिरा उगाएं और जिरम और इन सबसे इसका फ्लावर का उपचार कर दें, ठीक है। ये तो आपका हुआ बाजरे के रोग, ठीक है।